ध्यान रखने योग्य बहुत ज़रूरी बातें अपना कीमती समय निकालकर ज़रूर सुनें। झुर्रियों की समस्या को दूर करने के लिए नारियल तेल और शहद को मिक्स कर लें और इसे अपने फेस पर लगाकर 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ दें। इसके बाद हल्के गुनगुने पानी से चेहरे को धोकर साफ कर लें। ज़्यादातर घरों में लोग सुबह नाश्ते में ब्रेड, बटर चीज़ों का सेवन करते हैं। इन चीज़ों से बच्चों के शरीर को पोषण नहीं मिल पाता है, इसलिए नाश्ते में केवल घर की बनी चीज़ें ही उन्हें खाने के लिए दें। इसके लिए आप इडली, डोसा, उपमा या पोहा उन्हें दे सकते हैं। इससे उनके शरीर में दिन भर एनर्जी बनी रहेगी। अगर नींबू पानी पीते हुए नींबू के बीज आपके मुंह में आ जाएं तो वह चबाकर खा लेने चाहिए। इससे कई बीमारियां दूर होती हैं। चेहरे पर चुकंदर का छिलका लगाने से कभी क्रीम लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठंडा पानी पीने से बांझपन की बीमारी हो सकती है। लगातार अधिक ठंडा पानी का सेवन नहीं करना चाहिए। नींबू का पानी कंघी पर लगाकर बालों में फेरने से बाल चमकदार और मुलायम हो जाते हैं। रोज़ाना एक चम्मच करेले का जूस पी लेने से शुगर की बीमारी से बचा जा सकता है। ज़्यादा कैलोरी लेने से बचना चाहिए। कोल्ड ड्रिंक की जगह नींबू पानी और मीठे के लिए सफ़ेद चीनी की जगह गुड़ या शहद का इस्तेमाल करें। अगर आप मसूर की दाल नियमित रूप से सेवन करते हैं तो आपके शरीर में खून की कमी नहीं होगी, साथ ही शरीर की कमजोरी भी इसके सेवन से दूर होती है। लहसुन को छीलकर उनकी कलियों को दरवाजे और खिड़कियों के पास रख दें, इससे छिपकली नहीं आएगी। जब मोबाइल फ़ोन डिस्चार्ज हो गया हो तब फ़ोन ना सुने। उस समय रेडिएशन एक हज़ार गुना ज़्यादा होता है, जो हमारे दिमाग को बीमार करने के लिए काफ़ी है। यदि आप टॉयलेट जाते समय अपने दांतों को दबाए रखते हैं तो इससे दांत मजबूत रहेंगे और आपको कभी लकवा जैसी बीमारी नहीं होगी। बाल को बांध कर रखने से दिमाग को ताकत मिलती है और बाल कम गिरते हैं। मूली के साथ दूध, खीर, संतरा, करेला और चाय का सेवन भूलकर भी नहीं करना चाहिए। यह आपके शरीर में जहर के समान कार्य करता है। आलू को उबालकर फ्रिज में बहुत समय के लिए रखकर कभी इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे आलू के पोषक तत्व विषैले पदार्थ में बदल जाते हैं। अगर पेट में दर्द हो रहा है तो जीरा पीसकर शहद के साथ चाट लें, इससे पेट दर्द में काफ़ी लाभ मिलता है।
सोने से पहले सौंफ का सेवन करने से आँखों की रोशनी तेज होती है। इसके लिए एक चम्मच सौंफ के साथ दो बादाम खाएं। कुछ ही दिनों में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। पथरी होने पर हल्दी और पुराना गुड़ छाछ में मिलाकर पीने से पथरी जड़ से ख़त्म हो जाती है। एक चम्मच जीरा रात को पानी में भिगो दें। सुबह उठकर इस पानी को पीने से लीवर मजबूत होता है, कब्ज से छुटकारा मिलता है और इससे पेट साफ रहता है। साथ ही यह वजन कम करने में भी मदद करता है। हल्दी, नमक और सरसों के तेल को मिलाकर एक पेस्ट बना लें। फिर मंजन की तरह इससे दांत साफ करें। इससे दांतों में लगे हुए कीड़े मर जाते हैं और दांत साफ रहते हैं। शहद में मौजूद आयरन की मात्रा एनीमिया के खतरे को कम करता है। पानी पीने के बाद कुछ देर चल दिया करें। ऐसा करने से बुढ़ापे तक घुटनों का दर्द नहीं होगा। सुबह नाश्ते के बाद एक इलायची खाने से सांस फूलने की समस्या नहीं होगी। बंद जूते गर्मी के मौसम में इस्तेमाल ना करें, इससे नज़र कमज़ोर होती है। बिना हाथ धोए जो लोग खाना खाते हैं उनकी याददाश्त कमज़ोर होने लगती है। गर्भावस्था में नाशपाती का सेवन करना अमृत के समान माना जाता है। यदि पेशाब में पीलापन आता है तो आप अंदरूनी तौर पर स्वस्थ नहीं हैं। हार्ट अटैक जैसी बीमारी से बचना चाहते हैं तो रोज़ाना प्याज और लहसुन खाएं और सुबह एक सेब ज़रूर खाएं। एक सांस में पानी कभी नहीं पीना चाहिए, इससे सीने में दर्द होने लगता है और पानी हमेशा तीन सांस में और बैठकर घूट घूट करके पीना चाहिए। नाखूनों पर आंवले के तेल से मालिश करने से आँखों की रोशनी तेज होती है। यदि जोड़ों में दर्द रहता है तो दूध में कच्चा अदरक उबाल कर पीने से जोड़ों के दर्द में आराम मिलता है। बाथरूम में पानी की बाल्टी या फिर टब को हमेशा भर कर रखना चाहिए। यदि बाल्टी खाली है तो उसे पलट कर रखना चाहिए। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। यदि रोटी बनाते समय रोटी की भाप से हाथ जल जाए तो उस पर बर्फ़ के टुकड़े से सिकाई कर लेनी चाहिए। मुंह में पानी भरकर नहाने से कभी जुकाम नहीं होता। नहाने से पहले नाक, कान, नाभि और अंगूठे के नाखूनों पर सरसों का तेल लगाने से कभी आंखें खराब नहीं होती।
दांतों का असली रंग हल्का पीला ही होता है, इसलिए ज़्यादा सफ़ेद करने के चक्कर में अपने दांतों को ख़राब ना करें। सेंधा नमक, देसी गाय का घी और सरसों के तेल का ही प्रयोग करें। रिफाइंड तेल से जितना हो सके बचना चाहिए। यदि दांत में दर्द है तो अदरक का छोटा टुकड़ा चबा लेने से दर्द तुरंत गायब हो जाता है। यदि ब्लड प्रेशर बढ़ने की समस्या है तो देसी गाय के शरीर पर हाथ फेरने से 10 दिन में ही ब्लड प्रेशर कंट्रोल हो जाता है। दूध और कटहल को कभी भी एक साथ नहीं खाना चाहिए, इससे चर्म रोग हो सकता है। नमक के साथ दूध और सभी प्रकार की खटाई वाली चीज़ों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। दूध को हमेशा अकेला ही पीना चाहिए। कच्चा नारियल खाना दिमाग की कमजोरी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, इससे दिमाग तेज होता है। रोज़ाना एक्सरसाइज ज़रूर करनी चाहिए, इससे शरीर स्वस्थ रहता है और साथ ही शरीर कई गंभीर बीमारियों से दूर रहता है। मस्सों से छुटकारा पाने के लिए रोज़ एलोवेरा जेल लगाना चाहिए, इससे कुछ ही दिनों में मस्से सूख कर नीचे गिर जाएंगे। यदि थायराइड की समस्या है तो चाय में काली मिर्च और सौंठ डालकर पीना चाहिए। इसको रोज़ पीने से थायराइड की समस्या ख़त्म हो जाएगी। हर बात को ज़्यादा सोचने वाले लोग अक्सर डिप्रेशन में चले जाते हैं, क्योंकि उनका दिमाग भी वही सोचने लगता है जो असलियत में होता ही नहीं है। इसलिए किसी भी बात को ज़्यादा ना सोचें। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसी ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।